हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है डियर आप सभी का English with Ranjan sir YouTube channel पे। डियर मैं Ranjan Sir आपके लिए लेकर आया हूँ how to master newspaper reading. Dear आपने हर सभी को सुना होगा कि अगर आप किन्हीं से सलाह लेने जाएं कि मुझे अंग्रेजी सीखना है, क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले उनका जो सलाह होता ना, english newspaper पढ़ो, इंग्लिश न्यूज देखो। अब ये सुनने के बाद हमें भी लगता है कि यार सही बोल रहा है, चलो newspaper खरीदते हैं और पढ़ना शुरू कर देते हैं। लेकिन जब हम newspaper खरीदते हैं तो उसमें इतने सारे पेजेस होते हैं, now you are unable to understand what to read and what not to read. Just in this video I am going to show you what to read and what not to read, क्या पढ़ा जाए और क्या नहीं पढ़ा जाए। And in this video I will also show you grammar क्या newspaper से सीखा जा सकता है। मतलब व्हाट्सएप और टेलीग्राम और इवन यूट्यूब कमेंट के थ्रू मुझे मिलता है कि सर newspaper पढ़े तो क्या मेरी इंग्लिश अच्छी हो जाएगी? डियर इंग्लिश अच्छी हो जाएगी, इट डज नॉट मैटर कि आप newspaper पढ़ेंगे और अंग्रेजी अच्छी हो जाएगी, कैसे? नोबडी नोज कि newspaper पढ़ने से अंग्रेजी अच्छी कैसे हो जाएगी, हमें तो अभी तक समझ में नहीं आया। और ये क्वेश्चंस मुझे बार बार बच्चों के थ्रू पूछा जाता है कि सर newspaper पढ़ेंगे तो मिल जाएगा। सो डियर आज सारी समस्याओं का समाधान आज इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। बहुत सारी यूट्यूब पर वीडियोस भी हैं, ठीक है, रीड करें, कैसे रीड करें, क्या करें, आज ये सारी चीजें मैं यहाँ पर अपने तरीके से बताने वाला हूं। डियर देखिए, वही बात जो अभी तक मैंने आ, बात कही है कि जैसी अंग्रेजी लर्निंग की बात आती है, if you want to learn English, जैसे आप किन्हीं के सामने सजेशन लेने जाएं कि हमें ना अंग्रेजी सीखनी है, आपने ट्वेल्थ पास करी है, आपने ग्रेजुएशन करी है, and now you want to learn English and you want to learn advanced English, तो लोगों की पहली नजर में ये होता है newspaper रीड करो, ठीक है। तो अब एक तो बात आती है कि newspaper रीड करो तो क्या करें, हिंदी और इंग्लिश। तो आई होप हिंदी तो कोई नहीं चाहता कि हिंदी newspaper रीड करे, हम आते हैं english newspaper पे कि इंग्लिश के newspaper को पढ़ा जाए, ठीक है। लेकिन अब बात यहाँ पर यही फिर से आती है कि newspaper पढ़े तो पढ़े कैसे और कितना देर पढ़े, कैसे पढ़े, कौन सा पार्ट पढ़े, कौन सा पार्ट नहीं पढ़े। चलिए तो देखिए, सबसे पहले हम आपको सेक्शन के बारे में बताएंगे कि कौन-कौन से सेक्शन आपके जनरली newspaper में मिलते हैं, कौन-कौन से सेक्शन आपको मिलते हैं, फिर हम उसके बाद डिस्कस करेंगे। देखिए, हमने द हिंदू का एक कटिंग लिया है, द हिंदू का फर्स्ट पेज है, जहां पर आई होप आप सभी इतना तो समझते होंगे कि यहाँ पर हमारी मेन खबरें रहती है, सबसे ज्यादा जो मुख्य बिंदु होता है वो सारी खबरें यहाँ पर हमारी रहती है, ठीक है।
ये सभी को चीजें पता है कि मेन जो इंपॉर्टेंट जो भी ऑल अराउंड हुआ है वो खबरें रहती है। डियर, ये स्लाइड बहुत पहले का बना हुआ है, आप देख सकते होंगे अगर डेट कहीं दिख रहा होगा मार्च 2020, फिर भी मैंने चेंज नहीं किया क्योंकि काफी मेहनत से मैंने स्लाइड बनाया था, बट फॉर सम रीजन मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था, ठीक है। बट अब मैं सोचा हूं कि वीडियो आपके लिए लेकर आऊंगा। तो देखिए, जब हम बात करते हैं मेन पार्ट की, जो हमारा हेड होता है, ठीक है, जब हम हेड की बात करते हैं तो हेड में हमारे पास क्या मिलेगा। एक तो हमें हेड के जो, जब हम हेड पेज की बात करते हैं या मेन पेज की बात करते हैं या फर्स्ट पेज की बात करते हैं, यहाँ पर हेडिंग समझना बड़ा मुश्किल होता है कि जब हम हेडिंग की बात करते हैं तो हेडिंग यहाँ पर जनरली आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में या नॉन स्टैंडर्ड ग्रामर में लिखा जाता है। देखिए, नॉन स्टैंडर्ड ग्रामर क्या होता है, एक्चुअली ये भी एक्सेप्टेबल होता है। अगर हम बात करें आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सेप्टेबल नहीं है, लेकिन इसको रॉन्ग ग्रामर नहीं कह सकते। जैसा जनरली स्पोकन इंग्लिश वाले टीचर हमें बोल देते हैं कि ये रॉन्ग इंग्लिश है, आप बोल सकते हो, थोड़ा बहुत गलती बोल सकते हो। एक्चुअली डियर गलती नहीं होती है, हम वहां पर नॉन स्टैंडर्ड इंग्लिश यूज करते हैं। बट ज्यादातर जो टीचर्स हैं वो बोल देते हैं कि थोड़ा बहुत गलतियां चलेगी। डियर गलती कहीं नहीं चलेगा। Wherever you want to speak English you have to write, you have to speak it correctly. आपको सही ही बोलना और सही ही लिखना है। मे बी उनका कुछ पैटर्न अलग होगा। अगर आप लोग सीबीएसई से पढ़े या डीएवी पब्लिक स्कूल का पढ़े तो डीएवी पब्लिक स्कूल के बुक में बाकायदे लिखा हुआ है कि हम इंग्लिश में जो हेडिंग होता है वो किस तरीके से लिखा होता है। Actually data not written wrong, वो गलत नहीं लिखे होते, बल्कि वो नॉन स्टैंडर्ड ग्रामर के तहत लिखे होते हैं। तो आई होप आज के बाद आपको ये समझ में आ जाएगा कि जो हम ग्रामर Newspaper में देखते हैं एक्चुअली वो नॉन स्टैंडर्ड होता है, वो स्टैंडर्ड ग्रामर नहीं होता है। लाइक like यहाँ पर कोविड नाइनटीन उस समय आ भी रहा था, no community transmission of corona virus says centre. अगर आप इसको कहीं भी ग्रामर से रिलेट करके देखेंगे तो समझ में नहीं आएगा कि ये कहना क्या चाह रहा है। दूसरे की आ जाए, centre likely to postpone census and NPR exercise. अब ये दोनों हेडिंग देखने के बाद क्या आप कहीं से अगर लाइकली टू का यूज हम बात करें तो लाइकली टू का यूज हम एम इज आर के साथ करते हैं, लेकिन नॉन स्टैंडर्ड ग्रामर में होता क्या है कि कहीं कहीं हेल्पिंग वर्ब, कहीं कहीं प्रेपोजिशन को हटा दिया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज हम धीरे धीरे लेटर ऑन और भी चीजें आपसे डिस्कस हम करेंगे। तो फर्स्ट पेज समझ में आ गया कि सबसे पहले हमें हेडिंग को समझना होगा, पहला जो मैंने बताया। और ग्रामर सीखने की कोशिश कतई ना करें, बिल्कुल ना करें कि हम Newspaper पढ़ करके ग्रामर सीख लेंगे, नहीं। क्या सीखेंगे वो है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन, वो कैब।
काफी अच्छा वोकैब होगा अगर आप रेगुलरली Newspaper को फॉलो करते हैं, ठीक है। क्या-क्या करना होगा ये देखिए। अब आते हैं कि कैसे करा जाए। हमें फर्स्ट पेज पे ज्यादा फोकस नहीं करना है, हमें आना है सेकंड पेज या इंटरनल पेज पे, ठीक है। सेकंड पेज हमारा सिटी से रहता है या कभी-कभी थर्ड या फोर्थ पेज भी आपको ये मिलता है। जब हम सिटी की बात करते हैं तो अभी देखो बिल्कुल बिगिनर के लिए बता रहा हूँ, इस बात का बिल्कुल ध्यान रखेंगे कि बिल्कुल हम बिगिनर के लिए बात कर रहे हैं कि बिल्कुल जिनको कुछ भी नहीं आता वो कहाँ से शुरू करें। सिटी को पढ़ने की कोशिश करें। इट मीन्स कहने का हुआ कि ये स्टेट का न्यूज होता है, जिस भी स्टेट से द हिंदू या जो भी Newspaper पब्लिश होती है उसकी आसपास की जो डिस्ट्रिक्ट है, जो स्टेट है, वहाँ से ये न्यूज मिलता है, ठीक है। तो हम ढूंढेंगे पहला पेज, हम नहीं कोशिश करेंगे, ट्राई नहीं करेंगे पहले अटेम्प्ट में। पहले अटेम्प्ट जो हमारा होना चाहिए वो होना चाहिए सिटी वाला पेज। हम सिटी वाला पेज ढूंढेंगे, जहाँ भी सिटी वाला पेज मिलेगा हम उसको पढ़ना शुरू करेंगे। पॉइंट यहाँ तक क्लियर है। अब जैसे लिखा है यहाँ पर, अगर मैं हेडिंग की ही बात करूँ, Delhi Noida metro to be shut from 10 AM to 4 PM tomorrow. I hope कि यहाँ पर हेडिंग और हमने जो पहले पेज का हेडिंग पढ़ा, थोड़ा सा ये आपको समझ में ज्यादा आया होगा। तो जैसे आप सिटी पेज पे आएँगे या आगे हम पढ़ना शुरू करेंगे, ठीक है, ये सारी चीज समझ में आना शुरू हो जाएगा। थोड़ा सा मैं यहाँ पर जूम कर लेता हूं। चलिए इस सेक्शन को अगर आप देख पा रहे हो, in view of the outbreak of COVID nineteen and to promote social distancing, both the Delhi Metro Rail Corporation DMRC and the Noida Noida Metro Rail Corporation NMRC on Saturday announced that metro services will be regulated on Monday and no trains will be available between 10 am and 4 pm. तो आई होप कि जब आप यहाँ पे शुरू करेंगे, जब आप यहाँ पर शुरू करेंगे सिटी पेज को पढ़ना, तो इसमें भी हमें वो पॉइंट ढूंढना है, वो न्यूज ढूंढना है जो बिल्कुल सोशल न्यूज हो। सोशल कहने का मतलब कि जो छोटी छोटी स्मॉल न्यूजेज होते हैं ना, लाइक कहीं छोटे मोटे एक्सीडेंट हो गए, ठीक है, कहीं थेफ्ट की घटनाएँ हो गई, ठीक है, तो हमेशा हमें इस तरह की न्यूज पहले सर्च करना है पढ़ने के लिए। Just I am telling you to understand the grammar as well as vocabulary, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं, ये जो हमारा थर्ड पेज है ये है हमारा नेशन, थर्ड नहीं, ये पेज नंबर नाइन होगा, ठीक है, मतलब थर्ड पेज हमारे तरफ से, ये है हमारा नेशन। जब हम नेशन की बात करेंगे तो यहाँ पर जो राष्ट्र से संबंधित, मतलब जो इंडिया आप बोल सकते हो, किसमें स्टेट की खबरें ज्यादा होगी, नेशन में क्या होगी, स्टेट की खबरें ज्यादा होगी। लाइक अगर हम बात करें तो यहाँ पे बिहार की भी खबरें आपको मिल सकती है, आपको यूपी की भी खबरें मिल सकती है, कर्नाटका भी मिल सकती है, ठीक है। तो जब हम नेशनल वाले पेज पे आते हैं तो नेशनल में इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप पढ़े तो हमेशा अभी स्टार्टिंग में स्मॉल न्यूज पढ़ें।
ठीक है, अब देख रहे होंगे patients with respiratory illness also to be tested. अब यहाँ पर जब हम ये पढ़ते हैं तो आई होप कि इसको पढ़ने के बाद आपको अच्छा आइडिया लगा पाएंगे हेडिंग का कि किस तरीके से हेडिंग लिखा हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाइए, ये हेडिंग को देखिए, there is no doubt that more testing should be done. तो आई होप कि नेशन वाला पेज भी हमें स्टार्टिंग में पढ़ने में समझ में आएगा। ठीक है, train ticket refund rules relaxed. I hope कि ये सारे हेडिंग्स जो यहाँ पर हैं ये बिल्कुल आपको समझ में आ रहे होंगे। सिटी वाला हो गया, नेशन वाला हो गया। देखिए इधर जरा, Tripura chief minister setups task force, I hope ये भी समझ में आ रहा होगा। Officials step up, I think ये विजिल लिखा हुआ है along Andhra border. Retired doctors invited to serve in TN hospital. तो ये जो हम हेडिंग सिर्फ अभी आपको पढ़ के बता रहे हैं तो इससे इतना आइडिया तो लगेगा कि ये जो नेशन वाला पेज होगा ये मेरे लायक होगा। ठीक है, अब आते हैं इसको थोड़ा सा मैं जूम करके आपको कंटेंट इसका दिखा देता हूं कि जब हम जूम करेंगे और इसके कंटेंट को जानने की कोशिश करेंगे तो पढ़िए जरा। The Indian Council of Medical Research ICMR has revised its testing strategy to contain the spread of COVID-19. Testing is now offered to all hospital hospitalized patients with severe acute respiratory illness. हो गया। इधर आ जाते हैं, यहां भी जूम किया हुआ है तो इधर भी आप पढ़ के देख सकते हैं। District administrations in Tamil Nadu have taken several steps to counter the spread of COVID-19. तो आई होप कि यहां से जब हम एक कंटेंट पढ़ना शुरू करेंगे तो आपको ऑलमोस्ट स्टार्टिंग बिल्कुल बोलूं कि अगर बिल्कुल आप बिगिनर हैं तो कम से कम 40 टू 50% तो आप समझना शुरू कर देंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आते हैं। स्टार्टिंग में ये पेज को हाथ नहीं लगाना है, जो कि जैसे ही Newspaper कोई पढ़ने के लिए सजेस्ट करता है तो उनका पहला दिमाग में ही आता है एडिटोरियल पढ़ना। अरे भाई, एडिटोरियल उन्हें समझ में भी आएगा या नहीं आएगा, क्या उनका अभी लेवल क्या है। अगर एक स्टूडेंट अभी स्टार्टिंग में पढ़ना चाह रहा है तो उनका लेवल क्या है। एडिटोरियल एक्चुअली उन लोगों के लिए होता है जिनका इंग्लिश के साथ साथ जीके पर भी कमांड होता है। एडिटोरियल ऐसा नहीं है कि मेरी इंग्लिश बहुत अच्छी है और मैं एडिटोरियल पढ़ के बहुत अच्छे से 100% समझ सकता हूं, ये जरूरी बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि यहाँ पर एज अ डिबेट चीजें दी हुई होती है कि वो एक चर्चा दिया होता है कि अगर कोई चीजें सही है तो कैसे सही है और अगर सही नहीं है तो कैसे सही नहीं है। तो इसको हम कब लाएंगे, जब आप सिटी वाला पेज बहुत अच्छे से समझ ले, मतलब जब वहां पर 100% कमांड हो जाए।
नेशन वाले पेज पे 100% कमांड हो जाए। Then we will go for editorial pages, और एडिटोरियल में भी बहुत अच्छे अच्छे छोटे छोटे कॉलम्स होते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर एक छोटा सा कॉलम है, तो इस तरह के छोटे छोटे कॉलम्स होते हैं, हम उस कॉलम को पहले स्टार्ट करेंगे। इस तरह का जो सबसे मेन कॉलम होता है, इस तरह को कभी भी ट्राई ना करें इन द वेरी बिगिनिंग कि अभी आप Newspaper reading शुरू कर रहे हैं और ये शुरू हो जाए कि भैया मुझे तो बस आज से ही Newspaper में मास्टर बनना और एडिटोरियल ही पढ़ना है। तो editorial in first attempt don't try to read, don't try to even, don't even dare to try. कोशिश भी नहीं करना है, हिम्मत नहीं लगाना है कि भैया पहले दिन हम शुरू कर दें, नहीं तो होगा क्या कि आप जबरदस्ती शुरू तो कर देंगे, वो ज्यादा दिन तक लास्ट नहीं करेगा, और मैं नहीं चाहता कि वो चीजें ज्यादा दिन तक लास्ट ना करे। आपको बिल्कुल एक तरीका सारा सीक्वेंस मैं बता रहा हूं कि किस तरीके से आपको करना है। अभी आप सिटी पे कमांड करें, नेशन पे कमांड करें। चलिए अब क्या करेंगे कि हमें न्यूज एक्चुअली पढ़ना कौन है। These are to be read, यही सारी चीजें न्यूज हमें अभी पढ़नी है, ठीक है, यही सारी न्यूज पढ़नी है। अभी तक मैंने जितना कहा उन सभी में से मैं ये छोटे-छोटे कॉलम निकाल के लाया हूं, ठीक है। अब इनको जब आप पढ़ेंगे तो आई आई एम प्रीटी श्योर कि आप लगभग 90% समझ पाएंगे इन द वेरी बिगिनिंग। बिल्कुल फर्स्ट डे की मैं बात कर रहा हूं, फर्स्ट डे आप 90% समझ लेंगे। स्टार्टिंग फ्रॉम जो यहाँ बड़ा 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 दिख रहा, मैं इसको पहले पढ़ के आपको सुनाता हूं। Gyan Ranjan, Ranjan is also my name, Gyan Ranjan 65 died on a spot, ठीक है। अब ये आ, एक एक्सीडेंट का खबर है। When his tenant, tenant आप सभी को पता होगा किराएदार, Ashish Kumar allegedly pushed him from the first floor. अब यहां तक पढ़ करके, यहां से ज्ञान रंजन से यहां तक पढ़ के आप जब समझेंगे 100% समझ में आ गया कि भैया उसने धक्का दे दिया और वो नीचे गिर गया और वो मर गया। और उसकी एज कितनी थी, 65 थी। He lived at a colony here, अब वो वहीं पर एक कॉलोनी में रहता था। His son Mohit stated to police, stated to का मतलब एक तरीके से बयान देना। Ashish got furious as his father asked him to pay rent. अब वो जब उनके पिताजी ने आशीष को कहा कि भैया पेमेंट कर दो, ठीक है, रेंट दे दो, तो वो बिल्कुल फ्यूरियस हो गया। फ्यूरियस का मतलब वेरी एंग्री, ठीक है, जहां पे भी आप वेरी एंग्री यूज करना चाहते हैं आप वहां पर फ्यूरियस यूज कर दीजिए। The police have registered a case in this regard. इस संबंध में उन्होंने क्या कर दिया है, एक केस को लॉज एंड एफआईआर कर सकते हैं, केस एक उन्होंने रजिस्टर कर लिया है। And probe has also been initiated, और चालू उसका प्रोब शुरू हो गया, मतलब जांच पड़ताल शुरू हो गई है। तो आई होप कि जो हमने सबसे लास्ट में रखा ये एक्सीडेंट का न्यूज था, ये आसानी से आपको पूरा का पूरा समझ में आ गया। धीरे धीरे इंटरेस्ट बढ़ाते बढ़ाते हम चलेंगे। अब आते हैं rickshaw puller beaten to death, फिर से उसी तरह का न्यूज है।
या custom official booked for smuggling, थोड़ा सा ये बड़ा है तो हम अभी अभी मैंने स्टार्टिंग में क्या कहा कि छोटी छोटी कहानियां पढ़ा कीजिए, एक तरीके से कहानी टाइप का, ठीक है, कि है आपका न्यूज ही लाइक कहीं चोरी का न्यूज हो, कहीं डेथ वगैरह न्यूज हो, कहीं एक्सीडेंट का न्यूज हो, ठीक है, कहीं कोई कॉन्टेस्ट वगैरह हो, इस तरह का न्यूज हो, तो हमेशा कोशिश इसको पहले पढ़ने की कीजिए। Man arrested for firing at constable businessman, अब इस तरह का न्यूज हो तो जब भी आप इस तरह का न्यूज पढ़ना शुरू करेंगे and I am pretty sure आप बिल्कुल सीखेंगे। चलिए अब आते हैं कि पढ़ते समय करना क्या है, पढ़ते समय आपको क्या करना है। कभी भी Newspaper इंजीनियर की तरह नहीं पढ़ना है कि एकदम टेबल लगाए और Newspaper लिए और बस अड़ान लगा दिए कि भाई चलो Newspaper हम पढ़ना शुरू कर रहे हैं। तो dear that is not a good habit of reading, like if you are a student. जब आप एक स्टूडेंट हो तो whatever you are reading it does not matter whether you are reading a novel, whether you are reading newspaper, whether you are reading your Hindi book, it does not matter. Read in a proper manner, sit properly, like arrange everything what you need during uh, reading. तो हमें क्या करना है, take a notebook and pen. सबसे पहला काम कि जब भी हम Newspaper पढ़ें, हमें पता है कि हम दो से तीन पेज पढ़ेंगे, मैक्सिमम दो या तीन पेज, एक दो तीन, इससे ज्यादा पेजेस हमें पढ़ना नहीं है। नोटबुक लेंगे, jot down the important and difficult words, जो आपको डिफिकल्ट लगा हो वो, और साथ ही साथ वो इंपॉर्टेंट भी होना चाहिए। कभी कभी ऐसा क्या होता है कि डिफिकल्ट होते और रबिश वर्ड होते हैं, वो इक्का दुक्का टाइम यूज होते हैं, तो कभी वैसे शब्द को नोट डाउन करके आप अपना सर का प्रेशर ना बढ़ा लो कि सर एक दिन मैंने शुरू किया, दो पेज पढ़ा और 200 शब्द लिख दिए। तो भाई 200 शब्द जब लिखने की जरूरत है तो Newspaper मत पढ़िए। अगर एक आर्टिकल की मैं बात करूं, जैसा अभी मैं छोटे-छोटे आर्टिकल ये दिखा रहा था, इस आर्टिकल से मैक्सिमम हमारे पास दो से तीन शब्द निकलने चाहिए, तभी आप अंग्रेजी Newspaper पढ़ने लायक हुए हैं, अगर आप इस तरह से कर पा रहे हैं। ऐसा नहीं आप बिल्कुल शुरू ही यहाँ करो कि सर मुझे तो कुछ आता नहीं है, Newspaper से ही शुरू कर लेते हैं, तो पता चला कि एक पैराग्राफ हमने स्टार्ट करा है, एक पैराग्राफ में सौ शब्द लिख लिया, तो फिर पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं बनेगा। हमेशा इंपॉर्टेंट और डिफिकल्ट पे ध्यान देंगे कि that may be difficult but must be important. Difficult हो सकता है, there is no problem, but that must be important. वो इंपॉर्टेंट होना चाहिए, that may be use day to day, in day to day speaking, कि हम डेली उसको यूज कर सके स्पीकिंग में, राइटिंग में, अपने एसे वगैरह में उसको यूज कर सकें। Try to find out the structure of the sentence. ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट है कि जब आप सेंटेंसेस कोई पढ़े ना, तो हमेशा उसमें स्ट्रक्चर ढूंढे कि कौन से बेस पे स्ट्रक्चर लिखा गया है। कोई भी सेंटेंसेस लिखा गया होगा that must be based on a structure, वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से एक स्ट्रक्चर पे बेस होगा। And try to find out the structure, कोशिश करिए उसको लिखने की। मैं एक अभी तरीका बता देता हूँ, जस्ट उसी तरीके से आप लिखने की कोशिश करेंगे।
अगर हमने बात करी कि the police have registered a case in this regard, अगर मैं लिखना इसको शुरू करूं, द पुलिस हो गया हमारा सब्जेक्ट, हैज हैव रजिस्टर्ड लिखा है, it means we can use has और have, and register is a V three form and there should be object. तो ये हमारा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में सेंटेंस लिखा गया है। तो हम हमेशा कोशिश ये करेंगे कि just try to find out the structure, कि हम कोशिश करेंगे ये स्ट्रक्चर कैसा लिखा है। अगर वो बिल्कुल न्यू लगे, बिल्कुल यूनिक लगे तो उस स्ट्रक्चर को भी फ्रेम कीजिए। And if you are not able to understand, आप हमें मैसेज कीजिए, हमारा नंबर सभी के पास होता है, तो आप इस नंबर पे हमें मैसेज करके आप हमसे जानकारी ले सकते हैं कि हाँ सर ये जो स्ट्रक्चर लिखा है इससे किस तरह का सेंटेंस बनेगा, कब यूज होगा, कैसे हम यूज करेंगे। तो I hope dear these are the like tips that I was like very curious to give you कि चलिए भाई आप लोग को बताया जाए कि एक्चुअली बहुत दिन से, मतलब देखिए कब का स्लाइड बना हुआ है, बट आज मुझे लगा कि नहीं अब ये देना चाहिए। मैं यूट्यूब पर देखते रहता हूँ तो मुझे लगता है कि हमारे स्टूडेंट कम से कम ये तो जाने कि what I am doing, actually what I am doing. ठीक है, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। और ये आप हमारे सोशल प्लेटफॉर्म पे आप हमें जुड़, हमसे जुड़ सकते हैं। Facebook हो गया, आप हमें Twitter पे जुड़ सकते हैं, आप हमें टेलीग्राम पे लाइक जुड़ सकते हैं, हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। चलिए बहुत दिन के बाद वीडियो है, बट आई थॉट कि ये काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सभी के लिए। चलिए मिलेंगे हम डियर एक नए वीडियो में, तब तक जाते जाते जय हिंद, जय भारत।